दोस्तों, आप सबको सुनने में तो जरूर आया होगा कि Kedarnath में रोपवे बन रहा है, लेकिन क्या आपको पता है कि इस प्रोजेक्ट का काम कहां तक पहुंच गया है? इस वक्त इसका टेंडर फाइनल हो चुका है और 2026 तक पूरे रोपवे के तैयार होने की उम्मीद है। दोस्तों, इमेजिन कीजिए सिर्फ 30 मिनट में Gaurikund से Kedarnath पहुंचना काफ़ी अमेजिंग लगता है ना। चलिए आज इस प्रोजेक्ट के हर पहलू को डिटेल में समझते हैं, इसके इतिहास, फायदे, नुकसान और कब तक यह प्रोजेक्ट पूरा होगा। सबसे पहले थोड़ा समझते हैं Kedarnath के इतिहास को। Kedarnath मंदिर जो एक प्राचीन हिंदू धार्मिक स्थल है, इसे पंच केदार में से एक माना जाता है। यहाँ भगवान शिव का विशेष स्थल है और हर साल अप्रैल से नवंबर के बीच यात्रा होती है। लेकिन दोस्तों, इस रास्ते की कठिनाई के कारण कई बार भक्तों के लिए मुश्किलें होती है, खासकर बदलते मौसम के कारण। भले ही घोड़ा या पालकी का सहारा लिया जाता है, लेकिन यह सब एक थकाने वाला प्रोसेस है। पर यह सब कुछ अब जल्द ही बदलने वाला है Kedarnath Ropeway project के आने से। ये ना सिर्फ ट्रैवल टाइम को कम करेगा, बल्कि फिजिकली अनफिट लोगों के लिए यात्रा का एक नया द्वार खोलेगा। दोस्तों, खास करके बूढ़े और बच्चों के लिए ये प्रोजेक्ट एक वरदान होगा ईश्वर से मिलने का। आइए अब बात करते हैं Kedarnath Ropeway project की, जो पर्यटन और सड़क विकास को एक नया रूप दे रहा है। दोस्तों, इस रोपवे की लंबाई 9.7 किलोमीटर की होगी और इसका स्टार्टिंग पॉइंट होगा Gaurikund से लेकर Kedarnath तक, और बीच में कुछ स्टेशंस होंगे जैसे Gaurikund, चिरबासा, निंचोली और Kedarnath. दोस्तों, ये रूट अब 6 से 8 घंटे के सफ़र को केवल 30 मिनट में कवर करने वाला है। अब आइए बात करते हैं इस प्रोजेक्ट की प्रोसेस और टेंडर details के बारे में। दोस्तों, कुछ दिन पहले इस रोपवे प्रोजेक्ट के लिए टेंडर फाइनल हो चुका है। National highway logistic management limited ने इस प्रोजेक्ट का कॉन्ट्रैक्ट दिया है, जिसमें टॉप टियर कंपनीज इन्वॉल्व है जो वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजी का यूज करके इस रोपवे का काम करेगी। दोस्तों, कंस्ट्रक्शन के लिए सब कुछ सेट है और इस प्रोजेक्ट को 2026 तक complete करने का टारगेट है। ये रोपवे एक मल्टीफेज प्रोजेक्ट है जिसमें पहाड़ी रास्तों के चैलेंजिंग ट्रेन पर काम किया जा रहा है। इस प्रोजेक्ट के बाद Kedarnath यात्रा का सफ़र काफ़ी आसान हो जाएगा। पहले जो लोगों के लिए मुश्किल होता था, अब वो सिर्फ 30 मिनट में आसानी से तय किया जा सकेगा। और इस रोपवे के माध्यम से समय की काफ़ी बचत होगी। जो लोग घोड़ा, पालकी या पैदल चलते थे, वो अब इस सुविधा का उपयोग करके तुरंत अपने मंजिल तक पहुंच पाएंगे। दोस्तों, इस प्रोजेक्ट के जरिए लोकल लोगों के लिए नए रोजगार के अवसर खुलेंगे, क्योंकि इस प्रोजेक्ट से टूरिज्म को काफ़ी बूस्ट मिलने वाला है। अगर बात करें इस प्रोजेक्ट से होने वाले नुकसान की, तो हर बड़े प्रोजेक्ट की तरह इस रोपवे का भी थोड़ा इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट होगा। पहाड़ी इलाकों में कंस्ट्रक्शन होने से प्रकृति को नुकसान हो सकता है।
दोस्तों, घोड़ा और पालकी का व्यापार जो पुराने समय से चला आ रहा है वो काफ़ी कम हो जाएगा, जिससे लोकल व्यवसायियों को थोड़ा नुकसान होगा। दोस्तों, इस प्रोजेक्ट के सामने कई चैलेंजेस है, जैसे कठिन पहाड़ी इलाके और एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस, और कंस्ट्रक्शन के दौरान हाई अल्टीट्यूड के कारण कई चैलेंजेस फेस करने पड़ सकते हैं। लेकिन एक्सपर्ट का कहना है कि पूरा प्रोजेक्ट 2026 तक कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों, Kedarnath Ropeway project एक game changer साबित हो सकता है, जो सिर्फ सफ़र को आसान नहीं करेगा बल्कि टूरिज्म को भी बूस्ट करेगा। हालांकि इन्वायरमेंट और लोकल एम्प्लॉयमेंट को ध्यान में रखते हुए सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर फोकस करना जरूरी होगा। दोस्तों, केदारनाथ रोपवे तो एक बड़ा प्रोजेक्ट है, लेकिन ये सिर्फ शुरुआत है। पूरे देश में उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश जैसे पहाड़ी इलाकों में कई ऐसे रोपवे प्रोजेक्ट पर काम हो रहा है जो लोगों की ज़िंदगी को आसान बनाएंगे। दोस्तों, इस टॉपिक पर नितिन गडकरी जी ने एक इम्पॉर्टेंट स्पीच दी है, जिसमें उन्होंने ना सिर्फ केदारनाथ रोपवे बल्कि पूरे देश के रोपवे प्रोजेक्ट के बारे में अपने विचार रखा है, जिसे आप इस वीडियो के अंत में जरूर देखें। दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या केदारनाथ रोपवे को बनाना वाकई में ज़रूरी है? अपने राय हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
तो रोपवे में पहली बात यह है कि इकोनॉमिक वायबिलिटी में जो स्टेट गवर्नमेंट के लोग आए हैं उनको मैं अनुरोध करूंगा, अब पैसा लगाना है लगाओ, नहीं लगाना है मत लगाओ, पर काम करने के लिए पहली बात लैंड एक्विजिशन करो। अब इन्वायरमेंट फॉरेस्ट क्लियरेंस लगता नहीं। अगर रोपवे बनती नहीं तो तुमको कौन टैक्स दे रहा है? तो मेरा आपको कहना ऐसा है कि स्टेट गवर्नमेंट में पहले आपने अगर ये तय किया कि ये रोपवे बनानी है तो इसका सबसे बड़ा फायदा क्या होगा? 49% of the capital investment in tourism ये केवल एम्प्लॉयमेंट निर्माण करने के लिए खर्चा होती है, ये, ये रिपोर्ट है। तो आपके यहां अगर टूरिज्म डेवलप हुआ तो बहुत बड़ा फायदा होगा। अभी उत्तराखंड के मुख्यमंत्री मुझे बता रहे थे कि उनका टूरिज्म 3 गुना बढ़ा है। तो मैंने उनको कहा क्यों बढ़ा है? तो उन्होंने कहा कि दिल्ली से देहरादून जो हमारा पुराना रास्ता है वही हमने ठीक किया है, उसके कारण 3 गुना बढ़ा। आजकल हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ है। आपको रोपवे के सक्सेस स्टोरी में 3 बातों को ध्यान में रखिए कि हिंदुस्तान का ऑटोमोबाइल मार्केट क्या है। मैं जब मंत्री बना तो 7.5 लाख करोड़ का था, हम 7वें नंबर पे थे। अब हमने 3 महीने पहले हमने जापान को सरपास किया और हमारा तीसरा नंबर हुआ और हमारा साइज हुआ 12.5 लाख करोड़। जॉब्स अभी तक क्रिएट हुए फोर, फोर करोड़। और भारत सरकार और राज्य सरकार को सबसे ज्यादा जीएसटी देने वाली इंडस्ट्री है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री। और इसलिए रोपवे केबल कार में स्टेट गवर्नमेंट को मैं नम्रतापूर्वक ये कहूंगा, विशेष रूप से हिल स्टेट में, कि आप पावर के बारे में हिमाचल ने मुझे कहा था कि हम सस्ती पावर देंगे, तो उत्तराखंड, हिमाचल, कश्मीर और कुछ नॉर्थ ईस्ट के पार्ट में पावर को कम करने से ये इकोनॉमिक वायबिलिटी बढ़ेगी। और जीएसटी में भी कुछ जगह पर आपको अगर आपने कंसेशन दिया और लैंड अगर आपके तरफ से दी तो प्रोजेक्ट्स को बीओटी में ही वायबल हो जाएगा। दूसरी बात, रिलीजियस टूरिज्म जो है, जो पहाड़ी पर जा रहा है, वो तो होगा। और मुझे लगता है कि ये प्रोग्राम में 200 प्रोजेक्ट ऑलरेडी हमारे पास है। ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा प्रोग्राम है रोपवे केबल कार का। इतना पोटेंशियल कहीं नहीं है, वर्ल्ड में नहीं है, इतने स्पॉट्स नहीं है। ये हमारे यहाँ एबिलिटी है कि इतना बड़ा देश है, इतनी पॉपुलेशन है, इतने सेंटर्स है, इतनी जगह पर लोग जा रहे हैं, तो हमारी इस क्षमता में हम लोग पोल्यूशन को कम करेंगे, इंपोर्ट को कम करेंगे फॉसिल फ्यूल के, लोगों को राहत देंगे, टूरिज्म को बढ़ाएंगे, जिससे रोजगार का निर्माण होगा, ग्रोथ होगी और विशेष रूप से socially, economically, educationally backward area में एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल खड़ा होगा। तो मुझे लगता है कि इस प्रोजेक्ट को आज जो इसमें चर्चा होगी, इसमें जो ऑब्स्टेकल्स है वो काफ़ी दूर हो गए हैं। और अगर स्टेट गवर्नमेंट और हम मिलकर एमओयू करते हैं तो बीच में एनवायरनमेंट मिनिस्टर को मैं धन्यवाद दूंगा कि बीच में रोपवे को वो फिर से एनओसी उनका चाहिए, तो वो एक मुझे कलम मिला कि जिसमें रोपवे केबल कार को एनवायरनमेंट फॉरेस्ट के परमिशन की जरूरत नहीं। मैंने मिनिस्टर को लिखा, उनने क्लियर किया, तो एक झंझट आपकी खत्म हो गई। अब आपको लैंड अवेलेबल करके देना है, तो मुझे लगता है वो दीजिए। और दूसरा, जो रोपवे के नीचे में जो पेड़ काटोगे वो काटो मत, उसको ट्रांसप्लांट करो, बाजू में जगह है, ताकि बने तक पेड़ों को काटो मत। हमको इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करना है, डेवलपमेंट को एक्सेलरेट करना है और इकोनॉमी को मजबूत बनाना है। और जो 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी की हमारी जो प्रधानमंत्री जी का एक सपना है वो पूरा करना है, उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होने से निश्चित रूप से वो पूरा होगा। और आप सबका सहयोग अगर इसमें मिलेगा तो ये भी एक सेक्टर एक ग्रोथ में कंट्रीब्यूट करेगा और एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल को कंट्रीब्यूट करेगा। मैं बहुत-बहुत आपको धन्यवाद देता हूं। आप जरूर पॉजिटिवली इसमें आइए, यही अनुरोध करता हूं। धन्यवाद।